मैं हूँ Pooja naik, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत है।
आज हम छठी कक्षा तृतीय भाषा हिंदी के बारे में अध्ययन करने वाले हैं।
आइए जानते हैं यह, ए, वह, वे। यह कलम है। कलम मतलब पेन। जब पहला शब्द यह आता है तो अंत में है आता है। ये कलमे हैं। यहाँ पर दो पेन हैं, इसलिए कलमे का इस्तेमाल हुआ है। जब पहला शब्द ए आता है तो अंत में हई के ऊपर बिंदु आता है। यह पुस्तक है। पुस्तक मतलब बुक। बच्चों, इस चित्र को देख रहे हैं ना? हाँ, कितने पुस्तकें हैं? हाँ, तीन हैं। इसलिए वाक्यों का प्रयोग क्या होता है देखिए, ये पुस्तकें हैं। यह संतरा है। संतरा मतलब ऑरेंज। ये संतरे हैं। वह तितली है। तितली मतलब बटरफ्लाई। बच्चों, आप लोग सोच रहे हैं ना कि यह और वह का प्रयोग कब होता है? जब कोई वस्तु नज़दीक होता है तब यह का प्रयोग होता है। जब कोई वस्तु दूर होता है तो वह का प्रयोग होता है। वे तितलियां हैं। वह फल है। फल मतलब फ्रूट्स। इस चित्र में बहुत सारे फल हैं, तो वाक्य में क्या होता है देखिए, वे फल हैं। वह फूल है। फूल मतलब फ्लावर। इस चित्र में बहुत सारे फूल हैं, तो वाक्यों में क्या होगा बताइए? हाँ, वे फूल हैं। अब हम देखेंगे वचन। वचन किसे कहते हैं? शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का बोध होता है उसे वचन कहते हैं। वचन में दो भेद हैं, एक वचन, बहुवचन। एक वचन मतलब जहाँ एक संख्या का बोध होता है उसे एक वचन कहते हैं। बहुवचन मतलब दो या दो से अधिक संख्या का बोध होता है उसे बहुवचन कहते हैं। एक वचन में यह है, बहुवचन में ए है। क्यों? क्योंकि बहुवचन में दो या दो से अधिक संख्या का बोध होता है तो ए का प्रयोग होता है। समझ गए ना बच्चों? हाँ, आगे देखते हैं। वह, वे।
कलम कलमे, पुस्तक पुस्तकें, संतरा संतरे, तितली तितलियाँ। हाँ, सोच रहे हैं ना ऐसे कैसे हुआ? ली जो वहाँ पे दीर्घ है तो बहुवचन में ली ह्रस्व होता है और या के ऊपर चंद्र बिंदु आता है। आगे देखते हैं। फल फल। कुछ शब्द सदा एक वचन में रहता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता। फूल फूल, पेड़ पेड़, बगीचा बगीचे, लड़का लड़के, लड़की लड़कियाँ। जैसे मैंने अभी कहा था आप लोगों को याद है ना? देखो यहाँ पे लड़की की जब वहाँ पे दीर्घ आया है तो बहुवचन में की ह्रस्व आया है और या के ऊपर चंद्र बिंदु। बच्चा बच्चे, घोड़ा घोड़े, खिड़की खिड़कियाँ। समझ गए ना बच्चों?